ओम शांती 7-2-2024 की साकार मुरली मीठे बच्चे आत्मभिमान विश्व का मालिक बनाता है, देह अभिमान कंगाल बना देता है, इसलिए आत्मभिमानी भव प्रश्न कौन सा अभ्यास आशरीरी बनने में बहुत मदद करता है उत्तर अपने को सदा एक्टर समझो, जैसे एक्टर पार्ट पूरा होते ही वस्तर उतार देते हैं ऐसे तुम बच्चे को भी यह अभ्यास करना है, कर्म पूरा होते ही पुराना वस्तर शरीर छोड़ आशरीरी हो जाओ आत्मा भाई भाई हैं या अभ्यास करते रहो यही पावन बनने का सहज साधन है शरीर को देखने से क्रिमिनल ख्यालाद चलते हैं इसलिए आशरीरी भव ओम शान्ती बाब बैठ बच्चों को समझाते हैं क्योंकि बहुत बे समझ बन गए हैं 5000 वर्ष पहले भी तुमको समझाया था और देवी कर्मे भी सिखलाये थे तुम देवी देवता धर्मे में आये थे फिर ड्रामा प्लैन अनुसार पुनर जनम लेते लेते और कलाएं कमती होते होते यहां प्रैक्टिकली बिल्कुल ही निल कला हो गई है यह है ही तमो प्रधान रामण राज्य यह रामण राज्य भी पहले सतो प्रधान था फिर सतो रजो तमो बना है अब तो बिल्कुल ही तमो प्रधान है अब इसका अंत है रामण राज्य को कहा जाता है आसुरी राज्य रामराज्य होता ही है सत्यूग में यह बड़ी समझने की बाते हैं बाबा को बंडर लगता है अच्छे अच्छे बच्चे पूरी रीती ना समझने के कारण अपनी तकदीर को लकीर लगा देते हैं रामण के अवगुण चटक पड़ते हैं, देवी गुणों का खुद भी वर्णन करते हैं, बाप ने समझाया है, तुम वो ही देवताएं थे, तुम नहीं 84 जन में भोगे हैं, तुम को फर्क बताया है, तुम क्यों तमो प्रधान बने हो, यह है रामण राज्य, रामण है होता है, यहां तो सब में भूतों की प्रवेश्टा होती है, क्रोध लोब मोह का भूत है न, हम आविनाशी है यह शरीर विनाशी है, यह भूल जाते हैं, आत्मभिमानी बनते ही नहीं है, देह अभिमानी बहुत है, देह अभिमान और आत्मभिमान में रात दिन का फर्क है आत्म अभिमानी देवी देवता सारे विश्यू के मालिक बन जाते हैं देह अभिमान होने से कंगाल बन पड़ते हैं भारत सोने की चड़िया था भल कहते भी हैं परंतु समझते नहीं है शिबाबा आते हैं देवी बुद्धी बनाने बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों तुमको विश्यू का मालिक बनाता हूँ यह लक्षमी नारायन विश्यू के मालिक थे कब सुना कि इन्हों को राजाई किसने दी उन्होंने कौन सा ऐसा कर्म किया जो इतना उँच पदबाया कर्मों की बात है न मनश्य आसुरी कर्म करते हैं तो वह कर्म विकर्म बन जाते हैं सत्योग में कर्म अकर्म होते हैं वह कर्मों का खाता होता नहीं बाप समझाते हैं ना समझने कारण बहुत विखन डालते हैं कह देते हैं शिव शंकर एक हैं अरे शिव निराकार अकेला दिखाते हैं, शंकर पारवती दिखाते हैं, दोनों की एक्टिविटी बिलकुल ही अलग है, मिनिस्टर और प्रेजिडेंट को एक कैसे कहेंगे, दोनों का मरतबा बिलकुल अलग है, तो शिव शंकर को एक कैसे कह देते हैं, यह जानते हैं, जिनक का कितना उचपद है अब तुम समझते हो हम कितने विकारी थे विकार से पैदा होते हैं सन्यासियों को भी विकार से पैदा होना है फिर सन्यास करते हैं सत्यूग में यह बातें नहीं होती सन्यासी सत्यूग को समझते भी नहीं कह देते हैं सत्यूग है ही है जैसे कहते हैं श् तुम ही ब्रह्मा मुक्वन्शावली फिर विश्णुवन्शी और चंद्रवन्शी बनते हो वह दोनों दिनायस्टी और एक ब्रामन कुल कहेंगे इनको दिनायस्टी नहीं कहेंगे इनकी राजाई होती नहीν यह भी तुम ही समझते हो तुम्हारे में भी कोई कोई समझते हैं कोई तो सुधरते ही नहीं कोई न कोई भूत है लोब का भूत, क्रोध का भूत है न सत्यूग में कोई भूत नहीं सत्यूग में होते हैं देवताएं जो बहुत सुखी होते हैं भूत ही दुख देते हैं काम का भूत आदी मद्य अंत दुख देता है इसमें बहुत मेहनत करनी है मासी का घर नहीं है बाप कहते रहते हैं भाई बहन समझो तो क्रिमिनल दरश्टी न जाए हर बात में हिम्मत चाहिए कोई कह देते हैं शादी नहीं करोगे तो निकलो घर से बाहर तो हिम्मत चाहिए अपनी जाच भी की जाती है तुम बच्चे बहुत पदमापदम भागिशाली बन रहे हो यह सब कुछ खत्म हो जाएगा सब कुछ मिट्टी में मिल जाना है कोई तो अच्छी हिम्मत रख चल पड़ते हैं कोई तो हिम्मत रख फिर फेल हो जाते हैं बाप हर बात में समझा परन तु नहीं करते तो समझा जाता है पूरा योग नहीं है भारत का प्राचीन राजयोग तो मशुर है इस योग से ही तुम विश्व के मालिक बनते हो पढ़ाई है सोर्स ओफ इंकम पढ़ाई से ही नंबर वार तुम उच्पद पाते हो भाई बहन के समंद में भी बुद् दूसरी दृष्टी जाएगी नहीं शरीर को देखने से क्रिमिनल ख्यालात आते हैं बाप कहते हैं बच्चे आशरीरी भव देही अभिमानी भव अपने को आत्मा समझो आत्मा आविनाशी है शरीर से पाट बजाया फिर शरीर से अलग हो जाना चाहिए वह एक्टर्स कर कपड़ा बदली कर देते हैं तुमको भी अब पुराना कपड़ा शरीर उतार नया कपड़ा पहनना है इस समय आत्मा भी तमो प्रधान शरीर भी तमो प्रधान है तमो प्रधान आत्मा मुक्ती में जा नहीं सकती पवित्र हो तब जाए आप पवित्र आत्मा वापिस न कैसे ही रहता है। यह तुम ब्रामण बच्चे जानते हो। गीता में ब्रामणों का नाम कुछ भी दिखाया नहीं है। यह तो समझाते हैं प्रजापिता ब्रह्मा के तन में प्रवेश करता हूं तो जरूर एडॉप्शन चाहिए। वह ब्रामण है विकारी, तुम हो निर्वेकारी बनने में बहुत सितम सहन करने पड़ते हैं। यह नाम रूप देखने से बहुतों को विकल पाते हैं। भाई बहन के संबंध में भी गिर पड़ते हैं। लिखते हैं बाबा हम गिर पड़े, काला मोह कर लिया। बाप कहते हैं वाह, हमने कहा भाई बहन होकर रहो तुमने फिर यह खराब काम किया उसकी फिर बड़ी कड़ी सजा मिल जाती है वैसे कोई किसको खराब करते हैं तो उनको जेल में डाला जाता है भारत कितना पवित्र था जो मैंने स्थापन किया उनका नाम ही है शिवाले यह ज्यान भी कोई में नहीं है बाकि शास्त्रादी जो है वह सब भक्ति मार्ग के कर्मकांड है सत्यूग में सब सदगती में हैं इसलिए वहाँ कोई पुरशार्थ नहीं करते यहां सब गती सदगती के लिए पुरशार्थ करते हैं क्योंकि दुरगती में हैं गंगा इसनान करने जाते हैं तो गंगा का पानी सदगती देगा क्या वह पावन बनाएगा क्या? कुछ भी जानते नहीं तुम्हारे में भी नंबरवार हैं कोई तो खुद नहीं समझते तो दूसरों को क्या समझाएंगे? इसलिए बाबा भेजता नहीं गाते रहते हैं बाबा आप आएंगे तो आपकी श्रीमत पर चल कर देवता बनेंगे देवताएं रहते हैं सत्योगर त्रेता में यहां तो सबसे जास्ती काम विकार में फसे हुए हैं काम विकार बिगर रह नहीं सकते यह विकार है जैसे माई बाप का वर्षा यहां तुमको मिलता है राम का वर्षा, पवित्रता का वर्षा मिलता है, वहां विकार की बात नहीं होती भगत लोग कहते हैं श्रीकृष्ण भगवान है, तुम उनको 84 जन्मों में दिखाते हो अरे भगवान तो निराकार है, उनका नाम शिव है, बाप कितना अच्छी रीती समझाते हैं, तरस भी पढ़ता है, रहम दिल है न, यह कितना अच्छी समझदार बच्ची है, भब का भी अच्चा है, जिसमें ज्ञान और योग की ताकत है तो वह कशिश करते हैं पढ़े लिखे को सतकार अच्छा मिलता है, अनपढ़े को सतकार नहीं मिलता है, यह तो जानते हो इस समय सब आसुरी संप्रदाए हैं, कुछ भी समझते नहीं है, शिवर शंकर का अंतर तो बिलकुल क्लियर है, वह मूल वतन में, वह सुक्ष्म वतन में, सब एक जैसे कैसे होंगे, यह तो तमो प्रधान दुनिया है, रावण दुश्मन है, आसुरी संप्रदाए का, जो आप समान बना देता है, अब बाप तुमको आप समान देवी संप्रदाए बनाते हैं, वह रावण होता नहीं, आधकल्पुन को जलाते हैं, रामराज्य होता है सत्युग में गांधी जी रामराज्य चाहते थे लेकिन वह रामराज्य कैसे स्थापन कर सकते हैं वह कोई आत्मभिमानी बनने की सिक्षा नहीं देते थे बाप ही संगम पर कहते हैं आत्मभिमानी बनो यह है उत्तम बनने का युग बाप कितना प्यार से समझाते रहते हैं घड़ी घड़ी कितना प्यार से बाप को याद करना चाहिए, बाबा आपकी तो कमाल है, हम कितने पत्थर बुद्धी थे, आप हमको कितना उच बनाते हैं, आपकी मत बिगर हम और किसकी मत पर नहीं चलेंगे, पिछाडी को सब कहेंगे, बरोबर ब्रह्मा कुमार कुमारिया तो दैवी मत पर चल रहे हैं, कितनी अच्छी अच्छी बाते सुनाते हैं, आदी मध्यांत का परिचय देते हैं, क्यारेक्टर सुधारते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिकलिदे बच्चो प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रोहानी मात पिता, बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते धारना के लिए मुख्य सार पहला दरश्टी को शुद्ध, पवित्र बनाने के लिए किसी के भी नाम रूप को ना देख, आशरीरी बनने का भ्यास करना है स्वयम को आत्मा समझ, आत्मा भाई से बात करनी है दूसरा सर्व का सतकार प्राप्त करने के लिए ज्यान योग की ताकत धारन करनी है दैवी गुणों से संपन्न बनना है, क्यारेक्टर सुधारनी की सेवा करनी है वरदान बीमारी कॉंशिस के बजाए, खुशी-खुशी से हिसाब किताब चुक्तू करने वाले, सोल कॉंशिस भव बीमारी कॉंशिस के बजाए, खुशी-खुशी से हिसाब किताब चुक्तू करने वाले, सोल कॉंशिस भव तन तो सब के पुराने हैं ही हर एक को कोई न कोई छोटी बड़ी बिमारी है लेकिन तन का प्रभाव अगर मन पर आ गया तो डबल बिमार हो बिमारी कॉंशिस हो जाएंगे इसलिए मन में कभी भी बिमारी का संकल्प नहीं आना चाहिए। तब कहिंगे सोल कॉंशेस। बिमारी से कभी घबराओ नहीं। थोड़ा सा दवाई रूपी फ्रूट खाकर उसे विदाही दे दो। खुशी-खुशी से हिसाब किताब चुक्तु करूं। स्लोगन हर गुण हर शक्ती का अनुभव करना अर्थात अनुभवी मूर्त बनना। अच्छा ओम शान्ती। आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा। सुख सागर में गहरे उतर जाओं। सुख सागर में गहरे उतर जाओं। हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे। इन लहरों को दामन में भर जाओं। आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा। स्चरों को देते रहो देते रहा है आप ट्रिष्टी रहरों को दो सागर